भीम आर्मी खत्म होगी या नहीं? इस वीडियो पर कई कमेंट आए हैं। एक कमेंट इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उस कमेंट में कहते हैं कि यदि वामन मेसराम, यदि राजनीतिक पार्टी bsp यानी मायावती या चंद्रशेखर आज़ाद पर अगर यकीन ना किया जाए तो रास्ता क्या है, क्या करें? यह प्रश्न इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे दिमाग में, हमारे मन मस्तिष्क में ये ठूंस ठूंस कर भर दिया गया है कि कोई व्यक्ति होना बहुत ज़रूरी है, कोई नेता होना बहुत ज़रूरी है, किसी का नेतृत्व होना बहुत ज़रूरी है, कोई नाम होना बहुत ज़रूरी है, कोई किसी संस्था संस्था का या राजनीतिक संस्था का या किसी कोई भी प्रकार की समिति है उसका एक प्रधान, एक अध्यक्ष होना बहुत आवश्यक है। ऐसा हमारे दिमाग में बार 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 पिछले 60-70 साल से लगातार डाला गया है। जबकि सफलता के लिए, इकट्ठा होने के लिए और अपने कष्ट दूर करने के लिए किसी नेता की आवश्यकता नहीं है, ऐसा सभी महापुरुषों ने बताया है और करके दिखाया है। नेता का नेतृत्व या व्यक्तिवाद या हीरोशिप या परिवारवाद या राजावाद या रानीवाद या एकलवाद या तानाशाही या एनार्की या राजशाही, ये सभी मनुस्मृति की देन है। भारत की कोई देन नहीं है। पुराना जो सिस्टम है उसमें कहीं भी राजा रानीवाद, व्यक्तिवाद, नेता नेतृत्ववाद या हीरोशिप या परिवारवाद या राजशाहीवाद, इनकी कहीं कोई जगह रही नहीं है और ये हमारा सिस्टम नहीं है। इसलिए ये प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण है, इसका जवाब भी देना बहुत जरूरी मैंने समझा, क्योंकि लोग ऐसा सोचते हैं कि अब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए चंद्रशेखर आज़ाद या आज़ाद समाज पार्टी या भीम आर्मी अब हमारा ऑप्शन है। अगर व्यक्ति के पीछे ही जाना है और व्यक्ति ही सब कुछ है, तो जो एस्टाब्लिश व्यक्ति है, जो स्थापित व्यक्ति है, उसके पीछे जाने में क्या दिक्कत है? और अगर स्थापित व्यक्ति के पीछे जाने में दिक्कत है तो किसको पता कि आगे आने वाला व्यक्ति स्थापित होने के बाद में वही काम नहीं करेगा जो पहले वाले लोगों ने किया है।
अगर आप व्यक्तियों का या व्यक्तिवाद का या हीरोशिप का या एकलवाद का या प्रधानवाद का या नेतावाद का या नेता का अगर इतिहास उठा के देखेंगे तो हमारे जितने भी लोग हैं, समण समाज के लोग हैं, उनमें हर व्यक्ति या तो पैरालिसिस हुआ है, बीमार हुआ है, बिका है, या उसकी मेहनत को कोई और उड़ा के ले गया, या वो परिवारवाद में चला गया, या उसने अपना धंधा कर लिया, या वो करप्ट हो गया, या उसने दल बदल लिया, या किसी के दल में चला गया, या किसी के आगे जाके उसने एक दो सीट के लिए नाक रगड़ी, या किसी के वाहन पे, किसी के पैसे पे, किसी के पूंजी पे जाके वो खेल गया, या कोई बिजनेस कर लिया, या वो देश छोड़ के चला गया, या वो ख़त्म हो गया, या वो मर गया, या बीमार पड़ गया, और उस व्यक्ति के साथ ही सब कुछ चला जाता है। क्योंकि सारे लोग व्यक्ति के पीछे हैं, इसलिए व्यक्ति खत्म तो सबकी मेहनत खत्म। ऐसा बार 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 हर 20-30 साल में 20-30 साल में होता है। तो ये सिस्टम हमारा सिस्टम नहीं है। इसलिए वो जो सज्जन हैं जिन्होंने लिखा है, मैं उनको ये जवाब देना चाहता हूं कि सबसे बेस्ट जो हमारा सिस्टम है वो है संघवाद का। ये जो बुद्ध कहते हैं संघं शरणं गच्छामि, वो बार बार कहते हैं कि संघ की शरण में जाना है। बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि आपको व्यक्ति की शरण में जाना है। बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि आपको किसी व्यक्ति के पीछे लगना है। बुद्ध अपने संघ के कभी संघ नायक नहीं रहे और ना ही उन्होंने कोई संघ नायक पैदा किया। उन्होंने अपना परिवार भी खत्म कर दिया और उन्होंने संघ को नमस्कार किया। और जितने फैसले होते थे और जो काम करता था वो संघ ही करता था और आज भी संघ ही करता है। इसी संघवाद को उन्होंने विनय पिटक में लिखा और विनय पिटक में संघवाद के सारे नियम दिए। इसी संघ की शरण में जब बुद्ध बुद्ध नहीं थे, सिद्धार्थ गौतम थे, तब वो संघ की शरण में गए। और हमारे ऐसे बहुत सारे संघ रहे हैं जो पूरब में और पश्चिम में रहे हैं, जिनमें संघ की व्यवस्था लगातार चलती थी और वहीं से संघ की व्यवस्था सीखकर लोगों ने अपनाई। और जो लोग संघ की व्यवस्था सीखे और व्यक्ति को लात मारी, नेता को लात मारी, उन्होंने जिसको चाहा उसको नेता पैदा करके काम चला लिया और जिसको चाहा उसको निकाल के हटा दिया अगर नेता ने काम नहीं किया। क्योंकि संघ सुप्रीम होता है, नेता संघ के अधीन होता है। संघ की मर्जी से काम करेगा ठीक है, नहीं करेगा लात मार के निकाल देते हैं। यही सिस्टम डॉक्टर Ambedkar ने दिया। डॉक्टर Ambedkar ने संविधान में जो दिया है वो लोगों की शक्ति, लोक शक्ति लोकसभा में दी है, व्यक्ति में नहीं दी है। हमारे यहाँ प्रधानमंत्री नहीं चुना जाता, हमारे यहाँ प्रतिनिधि चुने जाते हैं, लोग चुने जाते हैं, लोग ही चुनते हैं और वो लोग मिलकर एक व्यक्ति का सिर्फ नॉमिनेशन करते हैं कि इस व्यक्ति को हम माननीय अपना सदन का या हाउस का नेता मानते हैं। जब तक माने जब तक नेता, जब ना माने उनकी मर्जी।
इसलिए ये सिस्टम हमारा नहीं है। पर जितने भी व्यक्ति आए हैं, जितने भी नेता आए हैं, उन्होंने कभी संघवाद की सोची भी नहीं। वो संघवाद को जानते हैं, संघ को देखते हैं, संघ को गालियां बकते हैं, पर संघ को अपनाते नहीं हैं, क्योंकि संघ को अपनाने से उनको संघ के अधीन होना पड़ेगा। फिर संघ जो फैसला करेगा वो नेता को मानना होगा। और कोई क्यों चाहेगा कि उसके ऊपर कोई संघ बैठे या उसके ऊपर लोग बैठ जाएं या लोगों का फैसला वो माने। इसलिए जितने भी नेता आए उन्होंने खुद अपने संगठन बनाए, अपनी उन्होंने राजनीतिक पार्टियां बनाई, अपने सामाजिक संगठन बनाए, अपने सरकारी कर्मचारियों के संगठन बनाए, पर वो लोगों के अधीन नहीं रहे और ना ही वो लोगों के अधीन होना चाहते हैं। इसलिए वो संघ की बात नहीं करते। तो यहाँ जो हमारे एक दर्शक ने ये कहा है कि हमारे पास क्या विकल्प है, तो समणों का जो संघ है वो पूरे भारत में बहुत तेजी से चल रहा है। समण संघ, क्योंकि सारे लोग समण हैं। आप समण संघ को ट्राई कर सकते हैं, समण संघ को चेक कर सकते हैं, समण संघ में आकर उसकी पॉलिसी देख सकते हैं, समण संघ का ग्रंथ पढ़ सकते हैं। समण संघ में व्यक्तिवाद और एकलवाद, राजावाद, रानीवाद, अध्यक्षवाद, पदवाद और चंदावाद और पद पोस्ट मंच मालावाद, ये सब खत्म है। वहां कुछ नहीं होता है। क्योंकि अगर आप देखेंगे ध्यान से तो ये पाएंगे कि जितनी भी राजनीतिक पार्टियां हैं या जितने भी सामाजिक संगठन हैं, ये जितने भी इस तरह के लोग हैं, इन्होंने एक धंधा बना लिया है। ये सारे के सारे लोग इस बात का फायदा उठाते हैं कि लोगों को जानकारी नहीं है कि लोग कहाँ जाएं, लोगों के पास विकल्प नहीं है, और ये विकल्प छोड़ते भी नहीं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो पहले वाले जो व्यक्ति हैं, जो एकल व्यक्ति रहे हैं, वो अपनी तानाशाही चलाते हैं, और कोई अगर सम-, सही बात करे या संघ की बात करे या बराबरी की बात करे या नियम की बात करे या संविधान की बात करे या सामूहिक डिसीजन की बात करे तो उसको अपने संगठन से निकाल देते हैं, क्योंकि ये बीमारी है उनके लिए। अगर सामूहिक नेतृत्व की बात आ गई तो नेता को सामूहिक लोगों के पैरों में पड़ना पड़ेगा और सामूहिक लोगों की बात माननी पड़ेगी। कोई क्यों मानेगा? अगर कोई खुद पार्टी बनाएगा, खुद उसका अध्यक्ष होगा, तो वो तानाशाह होगा ही होगा, उसको कोई नहीं रोक सकता। आज तक के हिस्ट्री में कोई ऐसा संगठन या कोई ऐसी राजनीतिक पार्टी नहीं है कि किसी व्यक्ति ने बनाई हो और वो उसमें कार्यकर्ता बनके खत्म हो गया हो। अगर किसी व्यक्ति ने कोई राजनीतिक पार्टी या कोई संगठन या कोई संस्था बनाई है और आपने उसको हटा दिया या उसे हटना पड़ा, तो वो सबको तहस नहस करके जाता है, वो अकेला नहीं जाता, क्योंकि उसका ईगो और अहम इतना बड़ा हो चुका होता है कि उसको लोग नहीं दिखाई देते। इसलिए इसके परिणाम दुष्परिणाम ही आते हैं, खराब परिणाम ही आते हैं व्यक्तिवाद के हमेशा।
पर लोगों के पास विकल्प नहीं है, इसलिए वो मजबूरी का फायदा उठाते हैं। पर लोग विकल्प देखते भी नहीं हैं, क्योंकि लोगों को खुद काम करना पड़ेगा। संघ के अंदर खुद काम करना होता है। संघ के अंदर कोई पैसा नहीं लेता, कोई चंदा नहीं लेता, पर संघ में आपको अपनी भागीदारी देनी पड़ती है, अपनी सेवा देनी पड़ती है। पर संगठनों में जहां एक नेता होता है वहां क्या होता है, वहां सारे लोग अपना सारा काम नेता के ऊपर छोड़ देते हैं और नेता भीड़ दिखाकर अपना कोई पद, कोई पोस्ट, कहीं किसी के पैरों में पड़ के दो चार टिकट, कुछ अपना बेचना, कुछ खरीदना करके अपना काम बना लेता है। उसके बाद वो भीड़ ऐसी कैसी बिलबिलाती रहती है। फिर कोई व्यक्ति आता है, वो लंबे चौड़े वादे करता है, ऊंची ऊंची बातें करता है, ऐसे बातें करता है जैसे सारे दुख दूर कर देगा, पर होना हाना कुछ नहीं है, क्योंकि भीड़ों से कभी फैसले नहीं होते, भीड़ों से कोई डिसीजन नहीं होते, भीड़ की कोई सुनता नहीं है। भारत में सबसे ज़्यादा भीड़ जितने लोग dalit लगा रहे हैं और कहीं नहीं लगती, पर कोई नहीं सुनता और कोई सुनेगा भी नहीं, क्योंकि भीड़ के ऊपर जो नेता बैठा हुआ है वही सबसे बड़ा समाज का दुश्मन होता है, वही शत्रु होता है, क्योंकि वो किसी भी हालत में अपने यहाँ संविधान को लागू ही नहीं करता, वो कभी चुन के ही नहीं आता, वो सिर्फ मनोनीत करता है और वो लोगों को डिसमिस करता है या उनको मनोनीत करता है। वो अपनी पावर अपने हाथ में रखता है। एक ही व्यक्ति के द्वारा अगर आप खेले जाएंगे और एक ही व्यक्ति के द्वारा अगर आप निष्कासित होंगे या आप चुने जाएंगे या मनोनीत होंगे, तो वो व्यक्ति आपको हंड्रेड परसेंट गड्ढे में लेके जाएगा। ये इतिहास रहा है, इस इतिहास को कोई नहीं बदल सकता, क्योंकि एकल व्यक्ति तानाशाह हो जाता है और वो किसी भी हालत में अपने संगठन, अपनी संस्था को किसी को भी नहीं दे सकता है और ना ही वो देगा, क्योंकि वो संघ के द्वारा या संघ के अधीन नहीं होता है, वो लोगों के अधीन नहीं होता है, वो लोगों को अपने अधीन रखता है और इसकी बीमारी और इसकी आदत उसको पड़ जाती है। इसलिए मेरा निवेदन है आपसे, क्योंकि आपने कमेंट किया है तो आपकी जिज्ञासा है, आप समझदार व्यक्ति हैं, कि आपको संघ में जाना चाहिए। समणों का संघ प्राचीन संघ है, बहुत पुराना संघ है, एक बार उसको ट्राई करना चाहिए। और समणों के संघ में कोई चंदा नहीं, ना पहले कोई चंदा है ना आज कोई चंदा है, और ना ही चंदा लिया जाता है ना दिया जाता है। यहाँ सब लोग अपना खर्चा खुद उठाते हैं। ये एक ऐसी संस्था है जो हजारों सालों से चली आ रही है, जो प्राचीनतम है और पुरानी है। समणों का संघ सबसे पुराना संघ है। इसी संघ को देख के दुनिया ने सारे संघ बनाए और जिन जिन लोगों ने संघ बनाए वो सब कामयाब हो गए, और जिन्होंने संगठन बनाए व्यक्तिवाद पे आधारित, अध्यक्ष पद पे आधारित, नेता पे आधारित, तानाशाही पे आधारित, एनार्की पे आधारित, राजा रानी पे आधारित, वो सारे के सारे खत्म हो गए। भीड़ देखती रह गई, नेता उड़कर निकल गया। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि।